है कि जब किसी antibiotic के साथ आप इसे खाते हैं तो इस antibiotic की एमआईसी वैल्यू हजार परसेंट तक बढ़ जाती है। एमआईसी वैल्यू किसी antibiotic की वो कॉन्सेंट्रेशन है, वो डोज है जिस पे बैक्टीरियल ग्रोथ रुक जाती है। इसका मतलब यह है कि किसी इन्फेक्शन को रोकने के लिए बहुत कम antibiotic चाहिए होगी। अगर उसकी एमआईसी वैल्यू ज्यादा है, जितनी हाई एमआईसी वैल्यू होगी उतना ही उस ड्रग का इफेक्ट ज्यादा होगा। और आप जानते हैं कि जितनी ज्यादा antibiotic खाई जाती है उतना ही बॉडी मजीद इसके खिलाफ मुजाहमत पैदा कर लेती है, रेजिस्टेंट हो जाती है। बॉडी के बैड बैक्टीरिया, बीमारी पैदा करने वाले जरासीम स्ट्रांग हो जाते हैं और इससे गुड बैक्टीरिया जो अच्छे जरासीम है उनकी पॉपुलेशन भी कम हो जाती है। यहाँ बैक्टीरिया की बात हो रही है, एंटी माइक्रोबियल प्रॉपर्टीज की बात हो रही है। तो एक और रिसर्च की गई लौंग के तेल पे कि ये कैसे एच पाइलोरी की ग्रोथ को रोकता है। एच पाइलोरी बैक्टीरिया मैदे के अल्सर और गैस्ट्राइटिस की वजह बनता है। लौंग इन अल्सर्स को गैस्ट्राइटिस, इंडाइजेशन, गैस और ब्लोटिंग को रोकता है। फिर उसके बाद ये जो फाइटोन्यूट्रिएंट है इसमें यूजेनॉल, ये बॉडी में एक एंजाइम मोनोअमीन ऑक्सीडेज के एक्शन को रोकता है, एंजाइम इनहिबिटर के तौर पे काम करता है। इस एंजाइम एक्शन को रोकने से बॉडी में न्यूरोट्रांसमीटर्स जैसा कि डोपामीन, सेरोटोनिन, नॉरएपिनेफ्रिन, ये सारे मूड को बेहतर करने वाले न्यूरोट्रांसमीटर्स हैं, इनकी तादाद बढ़ती है। ये केमिकल्स हैं बॉडी में जिनके होने से मूड अच्छा होता है, डिप्रेशन और एंजाइटी कम होती है। लौंग के एंटी इन्फ्लेमेटरी इफेक्ट की बात करें तो ये आर्थराइटिस के लिए अच्छा। कुछ स्टडीज में इसकी एंटी कैंसर प्रॉपर्टीज का भी जिक्र किया गया, specifically lung cancer. Chinese traditional medicine में इसे पिछले तीन हजार साल से इस्तेमाल किया जा रहा है, सदियों से ये हमारे खाने का हिस्सा रहा है।